नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका फार्मरोक्स के यूटूब एज़ियो किसने चनल में आज की यूड़ी लेक्चर में हम डेटेल में स्टेडी करेंगे पस सुखाने की दवायों के बरे में तो हम जानेंगे कि पस फार्मेशन होता है कैसे है पस किस तरह से बनता है हमारे सरीर केंदर उसके सिम्टम्स होगिरा क्या होते है और जानेंगे कि पस उखाने के लिए हम कौनसी अलग-अलग दवायों को यूज़ कर सकते हैं तो डेटेल में जानते है आज के लेक्चर में और जानेंगे कि पस किस तरह से बनता है कौनसी दवाय अवगिरा यूज़ होत लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी तब आते हैं टॉपिक पियर समझते हैं पस के बारे में तो पस क्या है वो सबसे पहले आप समझ ये तो पस जो एक टाइप का थीक फ्लूइड होता है कि जो इंफेक्शन के करण हमारे सरीड के अंदर बनता है कि मानल होता है में लां कि वो बनता है तो उसके अंदर क्या होता है तो एक उसके अंदर Once करह होते हैं तो जब भी हमारे बॉडी के लिए कि इम्यून इंटर होता है तो तुरंत हमारे जो बॉडी के वह उनके सामने वह एटक करते हैं जिसके करण क्या होता है कि जहां पर इन दोनों के बीच में प्रॉपर एक बैटल होती है कि जैसे आप आप देख सकते हैं जो फाइटिंग या फिर बैटल होती है कि यह वाला जो आप देख रहे हैं वह आपके सरीर का वाइट बलड सेल है और यह जो है वह आपके बैक्टेर या फिर कोई माइक्रो आर्गिनिजम हैं तो जैसे ही यह माइक्रो आर्गिनिजम हमारे सरीर में एंटर होता है तो तुरण डबली बीसिज क्या करते हैं कि उनके सामने फाइट बेक करने लग जाते हैं उनके साथ जो वह फाइटिंग कर और उनको destroy करने का काम करते हैं तो यही जो पूरी process होती है उस दोरन क्या होता है कि white blood cell भी कुछ destroy होते है जो यहाँ पर हम देख रहे है diagram के अंदर उसे तरह से bacteria भी kill होते है और जो हमारे जिस सेरिया में यह infection हुआ है वहाँ पर जो tissues होती है या फिर cell होते है वह भी destroy होते है तो यह तीनों के composition से एक ठीक जो फ्लूइड दयार होता है कि जिसको हम पस कैदे है तो यह उने के main reasons हम देखे तो जो अलग-अलग type के infections होते है वो infections के कारण ही पस formation होता है और जितने भी अलग-अलग type के bacterial infections होते है उसको समझे के समय पे ठीक नहीं किया जदा तो उनके अंदर जो वो pus formation बन सकती है और वो और ज़्यादा बढ़ सकती है तो उसके symptoms हम देखे कि जब भी pus formation होती है कि समझे कि आपको यहाँ पे skin के उपर pus formation यह हुआ है तो वो जगा पे आसपास swelling हो जाती है सूजन हो जाती है और वहाँ पे touch करने पर आपको दर्द होता है दूसरी कुछ symptoms देखे तो यहाँ पे भी आप देख सकते है कि यहाँ पे जो pus बना हुआ है उसके करन जो आपका यह nail का आसपास का रिया है कि समझे कि आप वहाँ पे touch करते है तो वहाँ पे आप देखो यह जो नियाफरोन का बाग होता है वहाँ पे pulse बरा हुआ है उसी तरह से किसी भी जगा पे kidney के अंदर pulse formation हो सकती है यह तो सिर्फ kidney का example ऐसे जितने भी अलग-अलग हमारे internal ringer है शरीर के अंदर वहाँ पे bacteria infection समझे कि और ज़्यदा फैलने लगता है तो वहाँ पे भी pulse formation होने लगती है फिर eyes में समझे कि इस तरह से infection होता है तो वहाँ पे भी इस तरह से pulse formation जो हो सकती है और उसके करन आप इस तरह से देख सकते हैं जो discharge जाता है आपकी आकों में से फिर उसी तरह से समझे कि ear में होता है कान के अंदर bacterial infections फैलता है midter ear infection जो हम खास कर कहते हैं तो उसके अंदर भी हमारे कान में से discharge आने लगता है और उसके अंदर भी pulse जो होता है फिर जो pelvic inflammatory disease की जो हम condition कहते है PID के अंदर तो वहाँ पे जो specially reproductive system होती है होता है कि winner कोई infection इस तरह से proper fallopian tube रहती है ovaries होती है vaginal canal रहती है पर जब यह infection होता है तो वहाँ पे जो है वो pulse बनने लगती है उसके लाव हम कुछ दूसरे symptoms देखे तो जब आपके body में pulse formation हो रही है और bacteria के साथ आपके WBC fight back कर रहे है तो उसके करन क्या होता है कि body temperature भी increase होता है कि जिसको हम fever कहते है कि जो 100 degree Fahrenheit के आसपास आपका temperature हो सकता है और body pain भी patient को जो होता है तो यह conditions को ठीक कने ले कौन सी दवा या use होती है तो इसमें बहुत सारे options रहते है तो सबसे पहले antibiotics के अंदर oral antibiotic का option रहता है फिर antibiotics के cream वगर अवेलेबल है तो उनके gels अवेलेबल होते है antibiotic injection और antibiotics के powders के भी option हमारे पास रहते है तो सभी के बारे में detail में आप जानते है तो सबसे पहला जो है medication वो है clindamycin तो clindamycin के आप oral capsules देख रहे है 300 mg की strength में आप ये marketed formulation उसका देख रहे है कि जिसका dose रहता है 150 से लेकर 300 mg जितना dose ये वो patient दिन में 3 या 4 बार जो हो ले सकते है फिर clindamycin का injection भी अवेलेबल होता है कि जिसका dose ये आप या लिखा हुआ देख सकते है कि 600 से ले से 900 mg जितना IV या फिर intramuscularly dose दिया जा सकता है patient को हर 8 गंटे पे या पे Q8H लिखा है उसका मतलब यह होता है कि हर 8 गंटे पे अगर 6 लिखा होता है यसा समझना होता है कि हर 6 गंटे पे तो ये जो clindamycin का injection होता है जब भी उसको लगाया जाता है तो IV में जब उसको लगाया तो उसको dilute किया जाता है अलगलग जो IV fluids होते है उसके अंदर और intramuscularly लगा जाता है तब कोई भी dilutions करने की ज़रूरत नहीं होती फिर दूसरा option बनता है clindamycin के gel का भी यहापे आप देख सकते हैं clindamycin के gel है और combination में nicotinamide जो है उसके अंदर है कि जो patient दो या तीन बार जो लगा सकते हैं जो कि आपको skin के उपर इस तरह से infection हुआ है कोई wound हुआ है और वहाँ पर पस बन रहा है acne या फिर pimples जैसे condition ही और वहाँ पर पस formation हो रहा है तो वहाँ पर भी यह medication जो आप लगा सकते हैं फिर septran करके जो tablet आदी है कि जिसके अंदर mainly composition होता है trimethoprim और sulfa mythoxazole होता है कि जिसको हम co trimoxazole भी गएते तो इसके एक tablet जो हो दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो हो patient ले सकते हैं तो यह भी एक काफी अच्छी दवाए कि जो pus को सुखाने में मदद कर दिया कि जहाँ पर आपको wound हुआ है और वहाँ पर pus formation हो रहा है तो उसको ठीक करने के लिए tablet जो हो orally ली जा सकती है फिर antibiotic के powders के अच्छे options बनते हैं समझे कि जहाँ पर आपको इस तरह से wound हुआ है गाव हुआ है और वहाँ पर pus formation हो रही है तो यह जो powders यूज़ के जा सकते हैं उसमें एक marketer formulation आप देख सकते हैं नियो स्पूरिन करके कि जिसके अंदर नियो माइसन सलफेट होता है polymixin होता है और bacitracin और zinc का यह powder रहता है तो उसके अलग-अलग marketer formulation देख रहे है कि नयबा सलफ करके भी यह product available है Pfizer और Abbott के भी यह अलग-अलग available है तो कोई भी एक product आप यूज़ कर सकते हैं उसे इलाओ से नियो स्पूरिन का ointment भी available रहता है तो उनके लिए यह ointment का भी option रहता है कि जो ophthalmic मनलब की आखों में भी समझे कि pulse formation हो रही है तो वहाँ पे भी patient use कर सकता है eye specialist के suggestion के according to और दुसरी कोई जगा पे भी आप दिन में दो या तीन बार जो उसको लगा सकते हैं फिर povidon iodine का भी powder available होता है कि या पे आप देख सकते हैं कि povidon iodine 5% strength में available है कि एक उसका marketed formulation है beta din करके और दुसरा sipladine करके हैं तो दोनों में दवाई same होती है कोई भी brand आप use कर सकते हैं उसी तरह से उसका जो वह powder तो है उसी तरह से आप देखो तो उसका ointment पी available होता है कि ये beta din का ointment है और उसका sipladine का ointment जो वह market में available होता है ये जो ointment है वो दिन में patient 2 या 3 बार जो अफेक्टेड एरिया पे लगा सकते है कि जिसके करण post जो वह सूपता है wound healing जो वह होने लगती है अच्छे से और जल्दी से जो वह patient जो वह recover होने लगते है फिर oral tablets के अंदर हम जाए तो taxim OCV200 tablet भी patient ले सकते है कि जिसका dose रहता है एक tablet दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार लिए जा सकता है और हर एक dose के बीच में at least 8 गंटे का time interval रखना होता है कि जिसके अंदर sapphix सीम करके medication है और potassium chlorant के जिसके बार में already हमने detail में वीडियो में सिखा है फिर doxycycline का अच्छा option रहता है पस को सुखाने के लिए जिसके एक capsule जो दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो पेशन खा सकते हैं और ये खास कर 100 mg की strength में उसके capsules available होते हैं फिर azithromycin का भी एक अच्छा option बनता है कि कोई दूसरे antibiotic आपको suit नहीं हो रहे है तो उस वक्त azithromycin के tablets भी यूज की जा सकते हैं पर उसका dose रहता है कि जो 500 mg के आप tablets से रहे हैं तो उसको दिन में एक ही बार लेना होता है OD और maximum 3 दिक तनी उसको use करना होता है बिकास यहाप उसका जो dose है वो तीन ही tablet का होता है और अगर 250 mg का आप use कर दे tablet तो वो tablet दिन में दो बार लेनी होती है 8 गंडे के time interval पे फिर clayvam 625 भी यूज किया जा सकता है कि उसका tablet form में available है यह amoxicillin और potassium clayolinate किया जो tablet और एक tablet दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार खाई जा सकती है इसी का injection का भी option मलता है कि जो augmenting करके injection है कि तो यह भी पस उखाने के लिए काफी useful सा भी देता है कि जिसका dose यहापर हम देखे तो 250 mg से लेकर 1000 mg जितना दिन में तीन बार दिया जा सकता है intravenous root से और proper dilutions करके उसको लगाया जा सकता है फिर C-feroxyn का जो antibody के, Cephalosporin class का यह antibody के, कि जो अलग-अलग strength में available है कि 250 mg as well as 1.5 gram में भी यह available था है तो उसका जो dose होता है 0.75 से लेकर 1.5 gram जितना रहता है intra-muscular या फिर IV हर 8 गंटे पर patient को लगाया जाता है और जब भी उसको IV में लगाया जाए तो proper dilutions करना जरूरी होता है फिर nor-metrosal plus का भी एक अच्छा option है, तो उसके अंदर combination होता है ornidazol और ofloxacin का, तो यह tablet patient जो दिन में, एक बार या फिर दिन में, दो बार जो यह वो ले सकते हैं फिर monosaf SB का injection भी काफी useful सा भी दोता है या आप पर, कि जिसका dose रहता है एक से लेकर दो ग्राम IV या फिर intra-muscular पूरे दिन में दिना होता है और divided dose में दिया जाता है हर 6 या 8 गंटे पर, उसके अंदर जो दवाई होती है वो है safe reaction होता है और sulbectum जो हो combination में होता है कि अगर किसी को safe reaction का resistance है, तो वो resistance overcome करने के लिए sulbectum साथ में, combination में होता है फिर C-feroxyum oxytil पर काफी अच्छा option बनता है कि इसका एक marketed formulation है force up करके, तो यह जो एक tablet दिन में एक बार या फिर दिन में तो बार जरुवत पढ़ने पर patient जो ले सकते है फिर linkomycin का जो injection है वो भी काफी useful साभी दोता है कि जो 300 से लेकर 600 mg के dose में use किया जाता है intramuscular या फिर IV से उसको लगा जाता है हर 8 गंटे पर फिर levoflox कि मानलो आपको urinary drag के अंदर इस तरह से first formation हो रही है kidneys के अंदर या फिर bladder के अंदर या फिर prostate के आसपास ऐसा हो रहा है तो उस वक्त levoflox जो वो काफी अच्छा और best option रहता है आपके लिए जिसके एक tablet दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो वो patient लेते हैं जिससे उनका first formation जो होता है वो prevent होता है और दिरे-दिरे infection जो ठीक होने लगता है अगर आखो के अंदर के हम बात करें तो उसके अंदर जो आखो में जो antibiotics यूज होते है जिसमें एक option है moxifloxacin का है जिसके एक drop जो हो दिन में दो बार patient यूज करते है उसी के similar दूसरा option बनता है gatifloxacin का कि जो 5 ml as well as 2.5 ml दोनों के strength में available होती है तो उसके 1 या 2 drop जो हर 2-3 गंटे पे आईज में जो ही वो डालने होते है आपको अच्छे से हाथ को wash करके और धियान ये रखना होते है कि उसको high dose में कभी भी यूज ना कर ले और proper आपके जो ophthalmologist है आपके जो आँक के doctor है उनके सलाख है according to proper यूज करने चाहिए कि अगर आँक में यूज कर सकते है सिपलोक्स करके एक marketed formula से ने फिर अगर कोई भी antibiotic इन में से काम नहीं कर रही तो last आपके पास एक option बनता है lineageolid का कि आगे जो हमने जितनी भी अलग-अलग options डिसकस किये वो आपने यूज कर चुगे फिर भी pulse ठीक नहीं हो रहता आखरी option रहता है ये lineageolid का कि ये जो tablet है वो दिन में एक या फिर दिन में दो बार जिए वो proper medical supervision में patient use कर सकते है अब बात करते हैं कुछ homeopathic medicine की यहाँ पर pulse को सूखाने के लिए तो यहाँ पर एक sulfur gel करके अच्छी product आरती है जो उसके पास antibacterial action रहती है तो जहाँ पर आपको pulse हो रहा है जहाँ इस तरह से medical condition produce हुई है वहाँ पर ये दिन में दो या तीन बार जिए वाप लगा सकते हैं उसे दरह से उसके एक tablet साते हैं silly से 3X करके यहाँ पर आप tablet देख रहा है कि जो टोटल 25 ग्राम के strength में available होती है तो यह जो tablet होती है कि जो SBL का ही product है तो दो tablet आप दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार जिए वो ले सकते हैं तो यह बे काफी अच्छा option बनता है आपके लिए पस को सुखाने के लिए और यह भी आपके एक antibacterial property देती है तो ऐसे ही समझे कि आपको detail में सिखना है बहुत सरी दवा यू के बारे में बीमार यू के बारे में तो medicine course को जरूर से join करे तो यह course आपको काफी affordable price में मिलता है और इसकी detail जान करे के लिए आप हमें whatsapp कर सकते है 901631 2020 पर या फिर हमारी mobile application को download कर सकते है link आपको description box में मिल जाएगी so good luck and all the best